Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? ज़रूर से मेरे साथ शेयर कीजिएगा। मैं हूं आपकी फ्रेंड अनु और आज एक्चुअली मैं शेयर करने जा रही हूं आपके साथ एक पनीर की रेसिपी और ये थोड़ा डिफरेंट स्टाइल है। यूजुअली मैंने ऐसा कभी ट्राई नहीं किया है, तो मैं ट्राई कर रही थी तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों के साथ भी शेयर कर लूँ। तो फ़िलहाल अभी इसके लिए चाहिए मुझे ब्राउन अनियंस, जिन्हें मैं जस्ट नाउ फ्राई कर रही हूँ। तो चलिए ज़्यादा लेट नहीं करूँगी, फटाफट से शेयर करूँगी आपकी, आपके साथ ये रेसिपी। और हाँ, इसके सारे इंग्रेडिएंट्स मैं रेसिपी के साथ ही आपको बताते जाऊँगी, तो मेरे वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा। अगर रेसिपी ज़रा भी अच्छी लगे तो do like, share and subscribe my channel और कमेंट कीजिएगा कि आगे अगर आप कोई भी रेसिपी या कुछ भी एज सच जानना चाहते हैं तो। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
सो, ये देखिए यहाँ पैन में मैं एक्चुअली मैंने यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ की प्याज को लिया है और ये डेढ़ प्याज है और यहाँ पे बाकी आधी प्याज रखी है जिन्हें मैंने स्लाइस कर लिया है और इन्हें मुझे करना है बिल्कुल डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई। तो चलिए मैं इसे कर लेती हूँ फटाफट से फ्राई।
सो, ये देखिए यहाँ पे जो प्याज थी, सारे ही प्याज को मैंने अच्छे से क्रिस्प होने तक गोल्डन कलर का फ्राई कर लिया है। और अब मैं चल रही हूँ पनीर को करने फ्राई। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो पनीर के पीसेस हैं इनका शेप बिल्कुल चीज़ क्यूब्स के जैसा रखा हुआ है। आज मैंने सोचा ऐसा ही करें और जैसा कि आप देख पा रहे हैं इन्हें मुझे थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है दोनों तरफ से। और यहाँ जो पनीर की क्वांटिटी है वो मैंने ली है लगभग 250 ग्राम्स तक। तो अब मैं इसे कर लेती हूँ अच्छे से फ्राई और इसके बाद मुझे सारे खड़े मसालों को हल्का सा ड्राई रोस्ट करना है। और इसके लिए मैंने ले लिया है पैन जिसमें है दो चम्मच के जितना धनिया, साथ में है एक चम्मच के जितना काले मिर्च साबुत, थोड़ी सी लौंग और साथ में मैंने डाली है पाँच से छः छोटी इलायची, एक बड़ा टुकड़ा दालचीनी का और साथ ही छः से सात साबुत लाल मिर्चें। तो अब मुझे इन्हें करना है धीमी आंच पे अच्छे से ड्राई रोस्ट जब तक कि इन मसालों की अच्छी सी खुशबू नहीं आने लगती है। और ये देखिए जो ड्राइड मैंने फ्राई अनियंस रखी थी उन्हें मैंने डाल लिया है जार में और ये सारे ही सूखे मसाले मैं इसमें डाल लूँगी। और सारे सूखे मसालों को इसके अंदर डालने के बाद मैंने इसमें डाला है ज़रूरत के हिसाब से पानी और इसका पेस्ट बना के हम इसे साइड में रख लेते हैं। और यहाँ पैन में मैंने डाला है दो बड़े चम्मच के जितना तेल, साथ में डाल दी है दो साबुत लाल मिर्चें बीच से स्लिट करके। और जब ये हल्का हल्का शैलो फ्राई हो जाता है और इसकी खुशबू आने लगती है, मैंने इसमें डाला है एक बड़े चम्मच के जितना अदरक लहसुन का पेस्ट। और इस पेस्ट को हमें अच्छे से पकाना है जब तक कि इसमें से कच्चेपन की खुशबू बिल्कुल ख़त्म नहीं हो जाती है। और यहाँ देखिए जो अदरक लहसुन का पेस्ट है वो अच्छे से पक गया है। मैंने इसमें अब डाल दिया है एक चम्मच के जितना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए और इसे थोड़ा सा हमें सिजल आउट करना है। और अब हमने जो पेस्ट तैयार किया था प्याज और खड़े मसालों का, उन्हें हम डाल देंगे और इसे हमें अच्छे से पकाना है जब तक कि इसमें से तेल ऊज़ आउट होके सेपरेट नहीं हो जाता है। तो इसे हम मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे और ये देखिए इसमें से तेल लूज़ आउट होके सेपरेट हो गया है क्योंकि प्याज तो ऑलरेडी फ्राइड थी ही और अब मसाले का कलर भी बहुत हद तक चेंज हो गया है। अब इसमें डाल देंगे हम नमक और थोड़ी सी मैंने डाली है इसमें काले मिर्च पाउडर भी। तो इसके बाद हमें इसे अच्छे से पका के तैयार कर लेना है और अब इसमें हम डालेंगे अपने ज़रूरत के मुताबिक पानी। यहाँ पर मैंने लगभग एक कप के जितना पानी डाला है और अब देखिए ये जो ग्रेवी है इसकी कंसिस्टेंसी मीडियम थिक मैंने रखी है। और अब इसके अंदर जब एक हल्का सा सिमरिंग वाला इफ़ेक्ट आ जाएगा तो इसे हम ढक के पकाएँगे लगभग एक मिनट तक। और ये देखिए इसमें से तेल लूज़ आउट होके सेपरेट हो गया है। और अब इसमें डाल देंगे हम तला हुआ पनीर भी। और इसके बाद इसे हमें अच्छे से मिलाना है और हल्का सा सिमर होने के बाद इसे हमें फिर से ढक के पकाना है ताकि जो पनीर है वो सारे ही फ्लेवर्स और सारे ही जो ग्रेवी है उसका अरोमा और टेस्ट अपने ऊपर अब्जॉर्ब कर ले। तो चलिए इसे पकाते हैं ढककर और लगभग दो मिनट के बाद देखिए इसमें अच्छा सिजल आउट होने लगा है और हमारी पनीर की सब्ज़ी ऑलमोस्टली तैयार है। तो फाइनली इसमें हम डालेंगे दो बड़े चम्मच के जितना क्रीम। आप इसकी जगह फेंटी हुई मलाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है।
और ये देखिए, क्रीम को जब हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो हमारी जो पनीर की ग्रेवी है कितनी बढ़िया तैयार है। तो फाइनली इसे हम हल्का सा गार्निश करेंगे इलायची पाउडर के साथ और साथ में हरे धनिए के साथ। सो फ्रेंड्स, तैयार है हमारी यमी वाली पनीर की सब्ज़ी।
इसे आप खा सकते हैं रोटी, पराठे, चावल किसी भी चीज़ के साथ। तो अगर ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe my channel. मिलती हूँ कल आपसे एक नई वीडियो, नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।